आगामी लोगसबा चुनाओं से पहले राममंदिर का मुद्धा मोधी सरकार के गले की फांस बन गया है जो एक तरफ शिवसेना से लेकर बीचपी से लेकर हमलावर है तो वहीं अब आरेसेस ने भी रामराग तीज कर दिया है संग ने आयुध्या में राममंदिर निर्मान कुले का राज से दिल्ली में अपनी रथियात्रा शुरू कर दी है हाला कि उम्मीद जताई जा रही थी कि राजधानी की सडकों पर लोगों का हुजू मुम्रेगा लेकिन आज रथियात्रा में ज्यादा लोग नजर नहीं आए साल 1990 में लालकृष्ण आडवाणी निये सोमनाच से राममंदिर निर्मान के लिए रथियात्रा निकाल कर बीजेपी के लिए सियासी जमी मजबूत की थी 1990 के बाद वे चुनाओ के बाद बीजेपी को बठत मिली थी तब कहा गया था कि बीजेपी को राम नाम का सहारा मिल गया इसलिए अब जब जब चुनाओ होता है तब तब बीजेपी राम नाम जपना शुरू कर दिती है 2014 की लोग सबाद चुनाओ से लेका उतर प्रदेश के विधान सबाद चुनाओ तक बीजेपी ने चम कर भगवान राम का सहारा लिया इस चुनाओ में भी बीजेपी राम के भरोसे है लेकिन इस बार उसकी नया पार लगना मुश्किल है क्योंकि राम मंदिन नर्माण पर वादा खिलाफी को लेकर अब उसकी ताकत कहे जाने वाले आरेसेस नहीं मोर्चा खोल दिया है संग ने आयोध्या में राम मंदिन नर्माण को लेकर राज सिर्दिल्ली में अपनी रथयातरा शुरू कर दी है ज़ंडे वालान मंदिर से आरेसेस के नेताओं ने इस रथयातरा को हरी ज़ली दिखाई ये यातरा 9 दिसंबर तक निकाली जाएगी कारिकरता इसके जरी लोगों को राम मंदिन नर्माण के लिए जागरू करेंगे इसकी जिम्यदारी स्वदेशी जागरण मंच को दी गई है जो आरेसेस का ही संग्ठन है इस रथयातरा को संकल्प रथयातरा नाम दिया गया है हाला कि उमीद जताई जा रही थी कि राजधानी की सरकों पर लोगों का हुज़ू मुड़ेगा लेकिन आज रथयातरा में ज़्यादा लोग नज़र नहीं आए लेकिन कारिकरताओं का कहना है कि धीरे धीरे हमारे साथ लोग जोडने शुरू हो जाएंगे आपको बता दे कि संगप्रमुक मोहन भागत ने कुछ दिन पहले ही कहा था कि सरकार को इस पर जल से जल कानून लाना चाहिए अब आश्वासन नहीं मंदन निर्माण की तारिख चाहिए RSS और VHP की तरच उठ रही इस मांग को लेकर आगामी चुदाओं में मोधी सरकार की परिशानी बढ़ना तैय है DB Live रिपोर्ट